Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों, आज के लेक्चर में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे और ये जो क्वेश्चन है केमिस्ट्री के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन, ठीक है। ये रिएक्शन आपके प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में जितनी भी प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में पूछेगी वो सभी रिएक्शन इस लेक्चर में हैं। तो इस लेक्चर की सारी रिएक्शन आप नोट कर लीजिएगा, यही रिएक्शन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछी जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है हमें, identify the compound A B C D, मतलब और जितने भी कंपाउंड हो जाए एक रिएक्शन दे दी जाएगी और उसमें आपसे पूछेगा कि ए की जगह क्या होगा, बी की जगह क्या होगा, सी की जगह क्या होगा, डी की जगह क्या होगा, ई की जगह क्या होगा, ऐसे आपसे पूछेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट नंबर रिएक्शन है बेटा वो हमारी दी गई है कि क्या, कि C two H five O H यानी एथिल एल्कोहल अगर पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन करता है तो यहाँ पर कंपाउंड बनता है ए, ठीक है। तो वो हमें कंपाउंड ए बनाना बताना है, ठीक है। और फिर जो कंपाउंड ए होगा वो पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन करना है, वो क्या बनाएगा, कंपाउंड बी बनाएगा। और कंपाउंड बी जब क्या करेगा, एच थ्री ओ यानी एसिड के साथ जब रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर बनता है C two H five C double O H. और फिर जब ये एन एच थ्री यानी अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड सी बनेगा। तो हमें ए बी सी बताना है कि ये कंपाउंड कौन होंगे, ठीक है। तो चलिए हम आंसर की बात करते हैं बेटा। अगर एथिल अल्कोहल की बात करते हैं तो ये एथिल अल्कोहल अगर P C L five phosphorus pentachloride के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर बनेगा एथिल क्लोराइड, ठीक है, एथिल क्लोराइड बनेगा। फिर यही एथिल क्लोराइड जब के सी एन के साथ, है ना, पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर बनेगा एथिल साइनाइड। ये जो कंपाउंड दिख रहा है यहाँ पर कंपाउंड ए क्या बना, कंपाउंड ए हमारा बना एथिल क्लोराइड, ठीक है। और वही एथिल क्लोराइड पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर कंपाउंड बी बनना है। ये वाला जो कंपाउंड बना बेटा, ये वाला कंपाउंड बी है जिसे हम लोग एथिल साइनाइड के नाम से जानते हैं। फिर एथिल साइनाइड एच थ्री ओ के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर ये हमें पता है कि ये पहले से ये बना हुआ था, एथेनोइक एसिड बना। फिर एथेनोइक एसिड किसके साथ बेटा रिएक्शन करेगा, ये एन एच थ्री यानी अमोनिया के साथ ये रिएक्शन करेगा। तो जब अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो ये एसीटेनामाइड बनेगा, ठीक है, यानी कंपाउंड सी बनेगा C two H five C O N H two. इस तरीके से हमें रिएक्शन को बैलेंस करना होता है, ये हमें दिखाना होता है, कंप्लीट करना होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये सभी रिएक्शन, वो रिएक्शन है जो प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में कई बार रिपीट हुई हैं। और आप अगर देखें तो आप ये, अ, एट रिएक्शन है जो अगर आप एट रिएक्शन को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में यही रिएक्शन आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है।
रिएक्शन नंबर सेकंड की बात करते हैं। यहाँ पर बेटा दिया गया C six H five C double O H दिया गया है, है ना। और ये अगर S O C L two के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड ए बनता है। क्या होगा कंपाउंड ए, वही हमें फाइंड करना है। फिर compound A N H three यानी अमोनिया के साथ बेटा रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड बी बनेगा, क्या बनेगा वो हमें बताना है। फिर compound B B R two K O H के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड सी बनता है। इस तरीके से हमें ए बी सी कंपाउंड बताना है क्या बनेगा। हम इसके आंसर की बेटा बात करेंगे तो यहाँ पर बात करते हैं, अगर C six H five C double O H S O C L two के साथ रिएक्शन करता है तो बेटा यहाँ पर बनता है बेंजीन के ऊपर सी ओ सी एल लगेगा, जिसे हम बोलेंगे बेंजोइल क्लोराइड। ठीक है, क्या बनेगा? बेंजोइल क्लोराइड, यानी जो कंपाउंड ए बनेगा वो बेंजोइल क्लोराइड बन गया। ठीक, अब बेंजोइल क्लोराइड किसके साथ रिएक्शन करेगा? अमोनिया के साथ बेटा रिएक्शन करेगा, तो यहाँ पर बनेगा C O N H two benzene के ऊपर लगा है जो कि बेंजो बेंजामाइड बनेगा। क्या बन गया बेटा? यानी कंपाउंड बी बन गया हमारा बेंजामाइड। ठीक, अब ये बेंजामाइड बी आर टू और के ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर कंपाउंड सी बनेगा, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? एनिलीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? एनिलीन बोलते हैं। ठीक है, तो ये दोनों रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट है और आपके previous year P Y Q board exam में पूछी गई रिएक्शन है, तो रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत ही ध्यान से देखिएगा और बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हुए चलिएगा। हम हर एक रिएक्शन को बहुत आराम आराम से समझेंगे। रिएक्शन नंबर थर्ड दिया गया है कि सी एस थ्री जो कि हमारा एसीटोन दिया गया है, अगर एसीटोन कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड ए बनता है। ठीक, क्या होगा ये कंपाउंड वो हमें बताना है। और कंपाउंड ए क्या करेगा, S O C L two के साथ रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड बी बनेगा, हमें बताना है कि कंपाउंड बी क्या बनेगा। और compound B N S three यानी अमोनिया के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड सी बनता है, और सी किसके साथ, L I A L H four के साथ रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड डी बनेगा, और compound D H N O two के साथ रिएक्शन करता है तो यहाँ पर ई बनेगा, और E C H three C O C L के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड एफ बनेगा। हमें A B C D E F compound जो बनेंगे वो बताना है क्या बनेंगे। चलिए हम इसके आंसर की बात करते हैं बेटा। तो आंसर की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में पूछी गई है। अगर हम एसीटोन की कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं बेटा तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनना है एसिटिक एसिड। ठीक है, यानी हम बात कर, कह सकते हैं कि कंपाउंड ए जो होगा वो एसिटिक एसिड होगा, और जब एसिटिक एसिड ये क्या करेगा, ये S O C L two के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर कंपाउंड बी बनेगा बेटा। कंपाउंड बी क्या बना, ये बना हमारा acetyl chloride, C S three C O C L, जो कि हमारा एसिटिल क्लोराइड है। और एसिटिल क्लोराइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर कंपाउंड ये सी बन रहा है, और ये कंपाउंड सी क्या है, C S three C O N H two, जिसे हम लोग बोलते हैं एसीटामाइड। क्या बोलते हैं बेटा, एसीटामाइड।
अब देखो एसीटामाइड किसके साथ रिएक्शन करेगा, L I A L H four के साथ रिएक्शन करेगा, तो ये बनेगा C H three C H two N H two, जिसे हम लोग बोलते हैं क्या बेटा, ये एथिल एमीन बन गया, ठीक है। तो ये बन गया क्या, कंपाउंड डी बन गया। अब देखो कंपाउंड डी क्या करेगा, ये रिएक्शन करेगा एच एन ओ टू के साथ, ठीक है। तो एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बनेगा एथिल एल्कोहल। क्या बनेगा, एथिल एल्कोहल, ठीक है। ये क्या बनेगा, एथिल एल्कोहल, एथिल एल्कोहल बन गया, ठीक है। और एथिल एल्कोहल अगर C H three C O C L के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बनेगा एथिल एसीटेट बन जाएगा। इस तरीके से ये कंपाउंड यहाँ पर बन गया बेटा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये ई मिल गया, ये नी-, ऊपर, अ, ये एफ मिल गया और ये ई मिल गया। इस तरीके से ये रिएक्शन कंप्लीट हो गई। इस रिएक्शन को बहुत ही अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, कॉपी पेन लेकर के नोट कर लेना। इतनी ही रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, इतना ही अगर आप सॉल्व कर लोगे बेटा तो इससे बाहर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप सबको पता है कि CBSE board की, अ, एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, आप लोग बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करिएगा, बहुत ही अच्छे से आप अपनी तैयारी करिएगा, है ना। उसके बाद रिएक्शन नंबर फोर की बात करते हैं बेटा यहाँ पर अगर, तो रिएक्शन नंबर फोर है C six H five N O, किसके साथ, ए के साथ रिएक्शन करता है, तो यहाँ पर कंपाउंड बनता है C six H five N H two बनता है बेटा। फिर ये कंपाउंड बी के साथ, यहाँ बी के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर ये कंपाउंड बनना C six H five N two C L बनना है। फिर ये सी के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर C six H five C L है ना, क्लोरोबेंजीन जिसे बोलते हैं। और फिर ये क्लोरोबेंजीन डी के साथ रिएक्शन करेगा तो यह फिनॉल बनेगा। तो हमें बताना है कि ए की जगह पे क्या होगा, बी की जगह पे क्या होगा, सी की जगह पे क्या होगा और डी की जगह पे क्या होगा। तो बेटा हम बात करेंगे ए की जगह होगा क्या, ए की जगह होगा S N plus concentrated H C L, यानी ये जब एस एन और जब कंसंट्रेटेड एच सी एल के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, C six H five N H two बनेगा। वहीं पर बी की जगह क्या होगा, तो बी की जगह होगा बेटा क्या, यहाँ पर बी किसके साथ, यानी ये किसके साथ रिएक्शन करेगा, तो रिएक्शन करेगा N A N A two plus concentrated H C L होगा। और साथ ही साथ यहाँ टेम्परेचर जीरो टू कितना होगा, फाइव डिग्री सेल्सियस तब जब ये रिएक्शन करेगा तो ये बनेगा C six H five N H two C L बनेगा। फिर सी के जगह पे क्या होगा, तो सी की जगह होगा C U C L two plus H two, मतलब सी की जगह क्या होगा, C U C L two plus H C L plus H C L. तो ये जब इसके साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर क्या बनेगा, क्लोरोबेंजीन। और क्लोरोबेंजीन कंपाउंड डी, डी क्या होगा, एन ए ओ एच और एच सी एल के साथ जब रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर फिनॉल बेटा मिल जाएगा। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कि ए बी सी डी क्या होगा, ठीक है। तो ये हमें बताना था। आगे चलते हैं बेटा, रिएक्शन नंबर फाइव की बात कर लेते हैं। यहाँ पर एथीन है और ये dilute H C L hydrochloric acid के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड ए बनता है, और कंपाउंड ए का ऑक्सीडेशन कराया जाए तो बी बनेगा, और अगर इसकी रिएक्शन N H two O H के साथ कराई जाए तो ई बनता है, ठीक है। कंपाउंड बी की रिएक्शन S O C L two के साथ कराई जाती है तो कंपाउंड सी बनता है, और कंपाउंड सी की अगर C H three C double O C double O N A के साथ कराते हैं तो यहाँ पर ये डी बनता है, और अगर इसकी reaction C six H five यानी फिनॉल के साथ कराते हैं तो ई बनता है। तो हमें बताना है A B C D E compound क्या होंगे, ठीक। तो देखो अगर हम कंपाउंड ए की बात करते हैं तो अगर ये एथिलीन डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड ए क्या होगा, ए होगा हमारा एसीटैल्डिहाइड, ठीक है। क्या बनेगा यहाँ पर, यहाँ पर बनेगा C H three C H O, क्या बन गया, एसीटैल्डिहाइड। और देखो एसीटैल्डिहाइड की अगर हम बात करते हैं, एसीटैल्डिहाइड का अगर ऑक्सीडेशन कराया जाएगा तो कंपाउंड बी बनेगा एसिटिक एसिड। यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा C H three C double O H, acetic acid बन जाएगा। बी की जगह क्या बनेगा, एसिटिक एसिड बनेगा। और सी की बात करते हैं तो सी की जगह क्या बनेगा, सी की जगह हम बात करेंगे तो एसिटिल क्लोराइड बनेगा। और ये अगर इसके साथ रिएक्शन करेगा S O C L two के साथ तो सी क्या बनेगा, सी बनेगा C H three C H three C double O L, है ना, एसिटिल क्लोराइड बनेगा। फिर देखो बेटा, अब एसिटिल क्लोराइड अगर C H three C double O N A के साथ में अगर हम इसको हीट करते हो तो कंपाउंड डी बनेगा, जिसे बोलते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड, यानी C H three C double O C O C H three, acetic anhydride बनेगा बेटा। आगे देखो, और अगर ये सी के साथ रिएक्शन करता है तो यहाँ ई बनता है, तो ई क्या बनेगा यहाँ पर, एसीटाल्डॉक्सिम। क्या बनेगा, एसीटॉल्डॉक्सिम। जो ई वाला कंपाउंड होगा वो होगा C H three C H double bond N O N, ठीक है, एसीटैल्डॉक्सिम, ठीक है, एसीटॉल्डॉक्सिम बन गया। और देखो बेटा यहाँ पर एफ पूछ रहा है कि एफ क्या बनेगा अगर ए के साथ N H two O H reaction करेगा तो यहाँ पर बनेगा क्या, फेनिल एसीटेट। फेनिल एसीटेट मतलब जो हमारा कहाँ गया, अच्छा ए बी सी डी, ये, ये यहाँ पर होगा, ठीक है, ये ई होगा यहाँ पर और एफ होगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ये एफ होगा, ठीक है। तो इस तरीके से एफ जो बनेगा सी सिक्स एच फाइव और सी ओ सी एच थ्री बनेगा, ठीक है। सिक्स नंबर रिएक्शन की बात करते हैं, ये यहाँ पर ई होगा और ये एफ होगा बेटा, ठीक है।
ये बनेगा, ठीक। सिक्स नंबर में दिया गया C H C double O H, यहाँ पर क्या होगा, C H three C double O H N H three के साथ रिएक्शन करता है तो यहाँ पर बनेगा कंपाउंड ए, और compound A B R two plus K O H के साथ रिएक्शन करेगा तो कंपाउंड बी बनेगा, और compound B C H C L three plus N A O H के साथ रिएक्शन करता है तो सी बनता है। तो हमें बताना है ए बी सी क्या होंगे, ठीक। तो देखो यहाँ पर बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर C H three C double O H ammonia के साथ रिएक्शन करेगा, यानी हम हीट करेंगे तो एसी एसीटामाइड बनेगा, और एसीटामाइड ब्रोमीन और के ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा तो मेथिल एमीन बनेगा, और मेथिल एमीन देखो C H C L three और एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा तो मेथिल आइसोसाइनाइड बनेगा। क्या बचे बनेगा, मेथिल आइसोसाइनाइड बचेगा, ठीक है, बनेगा। रिएक्शन नंबर सेवन की बात करते हैं कि अगर मेथिल ब्रोमाइड पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड ए बनता है, और compound A L I A L H four की प्रेजेंस में रिएक्शन करेगा बी बनेगा, और B H N O three के साथ रिएक्शन करेगा two hundred seventy three kelvin temperature पर तो यहाँ सी बनता है। बात करते हैं बेटा, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। यहाँ पर देखो अगर हम मेथिल ब्रोमाइड की पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो मेथिल साइनाइड बनेगा जो कि कंपाउंड ए होगा, ठीक। और ये L I A L H four की प्रेजेंस में जब रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर बनेगा एथिल एमीन, ठीक है, यानी कंपाउंड बी क्या बना बेटा, एथिल एमीन बन गया। और एथिल एमीन जब क्या होता है, नाइट्रिक एसिड और टेम्परेचर 273 केल्विन पर ये हीट होता है तो यहाँ पर बनता है एथिल एल्कोहल। क्या बनता है बेटा, एथिल एल्कोहल बनता है, ठीक है। आगे देखो रिएक्शन नंबर एट बनता है। यहाँ पर रिएक्शन नंबर एट की बात करते हैं कि यहाँ पर अगर हम बात करते हैं C S three C O C S three यानी एसीटोन। एसीटोन बेटा अगर ऑक्सीडेशन कराते हैं नाइट्रिक एसिड के साथ, कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ, तो कंपाउंड ए बनेगा, और compound A reaction P C L five के साथ करेगा तो क्या बनेगा। चलो भाई बात करते हैं। अगर बेटा एसीटोन की बात करते हैं तो एसीटोन का अगर ऑक्सीडेशन कराते हैं कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड की प्रेजेंस में तो यहाँ पर H C double O N A बनता है, ठीक। और यहाँ पर क्या बनेगा, C H three C double O O H बनेगा, एसिटिक एसिड। फिर अगर एस यहाँ पर C S C H C double O H किसके साथ रिएक्शन करता है, ये अगर पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन करता है तो carbon monoxide, P O C L and hydrochloric acid बनता है बेटा। वहीं पर अगर acetic acid P C L five के साथ रिएक्शन करता है तो यहाँ पर एसिटिल क्लोराइड यानी सी एस एसिटिल क्लोराइड होगा, यानी C S three C O C L होगा, पी ओ सी एल होगा, प्लस एच सी एल होगा। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी। ये सभी रिएक्शन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ये सभी रिएक्शन आप नोट कर लीजिएगा और कोई डाउट हो तो आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगर कोई डाउट हो तो आप ज़रूर बताइएगा।
ठीक है, तो ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा। आज के लेक्चर में इतने ही रखते हैं। Thank you for this class. मिलते हैं नए लेक्चर में एक नई क्लास के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। तो ये सभी प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में पूछी गई रिएक्शन है, इनको जरूर जरूर नोट कर ले बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Thank you for this class.